हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे JavaScript के अंदर local storage क्या होता है और कैसे हम local storage का यूज़ करके अपने एप्लीकेशन में थोड़ा सा स्टेट बना सकते हैं एक तरह से, यानी कि हमारा पेज अगर reload होता है या अगर हम टैब क्लोज करके फिर से आते हैं तो वो हमारा डेटा लॉस नहीं होगा अगर हम local storage का यूज़ करते हैं। तो चलो अपने स्क्रीन पे आते हैं और देखते हैं कि local storage क्या होता है और कैसे हम local storage का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बहुत ही सिंपल सा प्रोजेक्ट ओपन कर लिया अपने वी एस कोड के अंदर और यहाँ पे स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर कुछ नहीं है, एच टी एम एल के अंदर बहुत ही बेसिक सा चीज़ है, बस एच वन है और स्क्रिप्ट डॉट जे एस को कनेक्ट किया गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर हम अपने कंसोल के अंदर आएँ और यहाँ पे टाइप करें लोकल, तो ये देखो local storage नाम से एक ऑब्जेक्ट होता है। हमारा जो विंडो ऑब्जेक्ट होता है ना, विंडो ऑब्जेक्ट अगर हम देखें विंडो, तो इसके अंदर हमें local storage नाम से एक ऑब्जेक्ट ऑलरेडी मिल जाएगा। यहाँ पर ये है local storage. तो विंडो के अंदर हमें पता है कोई भी चीज़ हो जो भी विंडो के अंदर है उसको हम विंडो डॉट करके चाहे तो एक्सेस कर सकते हैं, चाहे तो बिना विंडो डॉट किए। तो अगर विंडो डॉट local storage करेंगे तब भी वही सेम चीज़ आएगा। तो एक ऑब्जेक्ट हमें बाय डिफ़ॉल्ट हमारे ब्राउज़र के अंदर मिलता है local storage नाम से। अभी इसको अगर हम ओपन कर दें तो इस, इसके ऊपर एक लेंथ प्रॉपर्टी है और यहाँ पे length is equal to zero, मतलब लेंथ की वैल्यू ज़ीरो है यहाँ पे। अब इसके अंदर हम चीज़ें स्टोर कर सकते हैं। कैसे स्टोर करेंगे, हम यहाँ पे अगर आएँ तो इधर एक एप्लीकेशंस का टैब होगा, ये जो एरो है ना इस पर क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन का टैब आएगा। अब ये हो सकता है फर्स्ट टाइम क्लिक करने पे खुल जाए, जैसे कि मेरे केस में खुल गया, और हो सकता है फर्स्ट टाइम में नहीं तो दो तीन चार बार क्लिक करने पे खुल जाएगा। अगर तब भी नहीं खुलता है तो आप थोड़ा सा जूम आउट करो, काफ़ी ज़्यादा जब जूम आउट कर दोगे, कंट्रोल माइनस ऐसे करोगे तो सारे ऑप्शंस एक साथ एक करके आ जाएंगे, तो फिर आप ओपन कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे मैंने एप्लीकेशंस टैब ओपन कर लिया। अब एप्लीकेशंस टैब के अंदर हमें एक स्टोरेज का सेक्शन मिलता है। यहाँ पे एक स्टोरेज का सेक्शन, और स्टोरेज के अंदर हम देख रहे हैं ये local storage है। तो ये वही चीज़ है जो कि हमें यहाँ पर मिलता है local storage. उसका कनेक्शन ये फिर से गायब हो गया मेरा local storage, मुझे फिर से इसको ओपन करना पड़ेगा। देखो अभी एक बार क्लिक करने पे नहीं खुला, दोबारा क्लिक करने पे खुला, तो इसको अभी थोड़ी देर के लिए आगे ही रख लेते हैं ताकि बार बार वो गायब ना हो जाए। तो यहाँ पे हाँ, तो हम यहाँ पे देख रहे थे ये local storage के अंदर आ, मतलब स्टोरेज के अंदर एक local storage का सेक्शन मिलता है और एक सेशन स्टोरेज भी होता है। कभी हम आने वाली वीडियो में देखेंगे सेशन स्टोरेज, लेकिन सेशन स्टोरेज से ज़्यादा हम local storage का यूज़ करते हैं।
और यहाँ पे ये एक यूआरएल टाइप में यहाँ पे मिलेगा। तो बेसिकली हर एक यूआरएल पे अलग अलग डेटा होता है, यानी कि अगर हम किसी वेबसाइट पे गए हैं तो उसका Local Storage अलग होगा, दूसरी वेबसाइट का Local Storage अलग होगा। तो वही यहाँ पे दिखा रहा है कि इस वेबसाइट का मतलब ये जो भी हमारा यूआरएल है इसका Local Storage ये है। अब ये क्या है, ये तो खाली है सब कुछ। यहाँ पे की वैल्यू पेयर्स हम स्टोर कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ऐसा ब्लू टाइप में बन जाएगा, और अगर डबल क्लिक करोगे तो लिखने का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर जैसे कि मैं लिख सकता हूँ माई नेम, माई नेम यहाँ पे मैंने लिख दिया। अब केवल माई नेम लिखने से कुछ नहीं होगा, लेकिन चलो देखते हैं। केवल माई नेम यहाँ पे की के अंदर मैंने लिखा है और कंसोल के अंदर अगर आएंगे हम और फिर से Local Storage टाइप करते हैं तो ये देखो Local Storage में एक माई नेम नाम से एक की आ गई है और उसकी वैल्यू एम्प्टी स्ट्रिंग हो गई है। एम्प्टी स्ट्रिंग इसीलिए हो गई क्योंकि हमने यहाँ पे कुछ भी स्टोर नहीं किया। तो जब कुछ नहीं स्टोर करते हैं तो उसको एम्प्टी स्ट्रिंग मान लेता है वो। अब इसको अगर हम चाहें तो इसके अंदर हम आ, कोई भी वैल्यू दे सकते हैं। अब यहाँ पे मैं दे सकता हूँ, मैं अपना नाम लिख देता हूँ अनुराग सिंह। तो यहाँ पर सिंगल कोट या डबल कोट लगाने की ज़रूरत नहीं है और ये ऑटोमेटिक यहाँ पे जो भी स्टोर होता है उसको एज अ स्ट्रिंग ट्रीट करता है। तो मैंने यहाँ पे इतना लिख दिया है। अभी फिर से अगर हम कंसोल के अंदर आके देखेंगे तो बार बार इधर स्विच ना करना पड़े, इसके लिए मैं ई एस सी जो बटन होती है ना, जो हमारे कीबोर्ड के अंदर सबसे पहली बटन होती है एस्केप बटन, उसको प्रेस करेंगे तो हमारा ये नीचे नीचे कंसोल आ जाएगा। तो इसको हम ओपन कर सकते हैं। यही सेम चीज़ आप यहाँ पे भी प्रेस करके इस पर अगर क्लिक करेंगे तो हाइड कंसोल ड्रॉअर और फिर ये शो कंसोल ड्रॉअर, इस पर क्लिक करेंगे तो आ जाएगा। और वही है यहाँ पे लिखा है, इसका जो भी शॉर्टकट है वही मैंने प्रेस किया था ई एस सी बटन, तो ये खुल के आ गया है। अब यहाँ पर अगर हम फिर से Local Storage देखेंगे तो Local Storage के अंदर जो माई नेम लिखा था, माई नेम में हो गया है अभी अनुराग सिंह। अगर हम देखें इसमें स्ट्रिंग लगा के देख लें, अगर मैं सिंगल कोट लगा देता हूँ तो देखो क्या होता है। मैंने यहाँ पे लगा दिया सिंगल कोट, और फिर से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर देखो ये डबल कोट के अंदर सिंगल कोट आ गया है। अगर हम यहाँ पे डबल कोट लगा के देखते हैं तो देखते हैं क्या होता है। ये डबल कोट लगा देंगे और फिर से हम देखते हैं Local Storage, तो ये देखो सिंगल कोट के अंदर डबल कोट आ गया है, क्योंकि डबल कोट के अंदर डबल कोट नहीं हो सकता है ना, तो इसीलिए यहाँ पे मतलब सिंगल कोट के अंदर डबल कोट आ गया है। तो हम यहाँ पे ये ऐसा सिंगल कोट ये सब नहीं लगाते हैं स्ट्रिंग के लिए, बाय डिफ़ॉल्ट अपने मन से ही एक स्ट्रिंग बना देता है। अभी हमने केवल अनुराग सिंह इंटर कर दिया तो ये एकदम अच्छे से एक स्ट्रिंग बना के यहाँ पे दे दिया है इसने। तो यहाँ पर हमने एक ऐसा वेरिएबल बना दिया है जो कि हमारे Local Storage में है। अब इसका फ़ायदा क्या है कि इसको अगर हम reload करेंगे तो ये डिलीट नहीं होगा। अगर मैं कंट्रोल आर आर करता हूँ तो ये डिलीट नहीं होता है। अगर मैं अपने कंसोल के अंदर आऊँ और उस तरह से जिसे हम मेमोरी में वेरिएबल बनाते हैं, यहाँ पर आ, एक बार मैं local storage डॉट ये करके दिखाता हूँ। अगर हम यहाँ पे local storage dot my name करेंगे तो हमें ये अनुराग सिंह मिल जाएगा, ठीक है। और मैं अगर पेज को reload करता हूँ, मैंने पेज को reload कर दिया और फिर से अगर मैं local storage dot my name करता हूँ तो अनुराग सिंह ये मिलेगा, ये डिलीट नहीं होता है। इसकी यही खास बात होती है कि ये पेज को reload करने पे या तो अगर हम क्लोज करके फिर से ओपन करें, मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, ठीक है, और मैं फिर से ओपन करता हूँ यहाँ से। देखो मैंने क्रोम का सारा विंडो क्लोज कर दिया है, केवल मेरे पास वी एस कोड बचा है। अभी मैं इसको एक बार फिर से ओपन करता हूँ, ओपन विथ लाइव सर्वर, और यहाँ पर अगर हम आके अपने कंसोल के अंदर इधर अगर हम देखेंगे local storage dot my name, तो यहाँ पे वो डिलीट नहीं होगा, वो वहीं पे मिलेगा। लेकिन अगर मैं यहीं पे एक कॉन्स्ट माई नेम से वेरिएबल बना दूं, माई नेम इस नाम से वेरिएबल अगर बना देता हूं और इसके अंदर मैं लिख देता हूं अनुराग, बस केवल अनुराग लिख देता हूं, तो जब तक मेरा page reload नहीं हुआ तब तक ठीक है, ये मैं एक्सेस कर सकता हूँ। ये इस तरह से मैं माई नेम अगर मैं लिखूंगा तो ये अनुराग मिल जाएगा मुझे। लेकिन अगर मैं पेज को reload करता हूँ, जैसे मैं पेज को reload करूँगा ये माई नेम गायब हो जाएगा, यानी कि वो page reload करते टाइम तक ही रहता है, ठीक है। तो ये जो भी हमारे वेरिएबल्स हैं, जो भी चीज़ें हैं, वो एक बार जैसे हमारा page reload होता है सारा कुछ डिलीट हो जाता है, ठीक है, सारा कुछ डिलीट हो जाता है। अगर हमने JavaScript फाइल के अंदर कोई माई नेम माई नेम नाम से वेरिएबल लिखा है तो देखो तो यहाँ पे रहेगा क्योंकि हमारी JavaScript फाइल के अंदर है, तो फाइल फिर से रन होगी और उस नाम से वेरिएबल फिर से क्रिएट हो जाएगा। तो माई नाम माई नाम बोल रहा हूँ, माई नेम वाला वेरिएबल ये यहाँ पे हमें मिल जाएगा। तो ये जो आ, हमने अनुराग को सेव कर रखा है, ये हमने किसी मेमोरी के अंदर नहीं सेव कर रखा है, हमने अपने कोड के अंदर सीधा लिखा है। हमने जो भी कोड के अंदर हार्ड कोड करके लिखा है, जो भी लिखा है वहाँ पे वही हमें प्रिंट होके आ रहा है। हम अगर मेमोरी के अंदर मान लो इसको मैं लेट बना देता हूँ, लेट, और फिर मैं क्या करता हूँ, अभी अगर हम माई नेम को चेक करते हैं तो अनुराग है। अगर मैं इस माई नेम को दूसरा वेरिएबल को असाइन कर देता हूँ, लेट से आकाश, ठीक है, तो अभी ये माई नेम हो जाएगा आकाश। लेकिन अगर मैं reload करूँगा तो जो भी मेरे कोड के अंदर लिखा है वही बन जाएगा ये। तो फिर से देखो ये अनुराग हो गया, अब आकाश गायब हो गया। जो भी हम अपने कोड के अंदर लिखते हैं वो डिलीट हो जाता है कोड के अंदर, यानी कि JavaScript का यूज़ करके हम अगर मेमोरी को अपडेट करते हैं तो जैसे ही हमारा page reload होगा मेमोरी से सब कुछ क्लियर हो जाएगा। लेकिन जो भी local storage के अंदर रहता है वो नहीं क्लियर होता है। तो अब इसका यूज़ क्या है, कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं? इसको हम यूज़ करके अपने पेज को हम ऐसा बना सकते हैं कि हम कोई भी डेटा जो है उसको स्टोर कर लेंगे और हमारा page reload होगा फिर भी वो डेटा क्लियर नहीं होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं एक एग्जांपल देता हूँ।
मैं यहाँ पर एक एच टू लगा देता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ माई नेम इज़. अब यहाँ पे एक स्पैन टैग लगा देते हैं और स्पैन टैग के अंदर कुछ नहीं रखते हैं अभी के लिए। यहाँ पे एक मैं क्लास दे देता हूँ, क्लास नेम नेम टैग ऐसे कुछ, ठीक है। इसके अंदर हम अपना नाम दिखाएंगे। तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आके JavaScript के अंदर मैं इस चीज़ को हटा देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं हमें। ये name tag is equal to document या फिर नेम एलिमेंट कर देते हैं इसको, डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर, यहाँ पे नेम टैग, ठीक है। तो अभी इस हमने ये नेम एलिमेंट को सेलेक्ट कर लिया है। अभी क्या होगा, अगर हम इस नेम एलिमेंट को देखेंगे तो ये हमारा वही स्पैन टैग है जिसके अंदर कुछ भी लिखा नहीं है हमने। तो उसके अंदर इसका डॉट हम inner text is equal to inner text is equal to हम कर सकते हैं ये local storage dot my name. अगर इस तरह से कर देंगे तो वहाँ से पूरा नाम उठा के इधर रख देगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इसको अपडेट कर देता हूँ, अनुराग सिंह में से मैं मैं मान लो ये सिंह हटा देता हूँ और अभी अगर मैं एंटर करूँगा तो कुछ नहीं होगा, हमारे केवल मेमोरी के अंदर चेंज हुआ है। पेज के ऊपर हमारा तभी चेंज होगा जब हम इसको reload करेंगे। एक बार हम reload करेंगे तो फिर से ये वहाँ से local storage से वैल्यू को उठाएगा और हमारे इसके अंदर लगा देगा। तो यहाँ पे अगर स्पैन को आके देखेंगे तो उसके अंदर जो है, जो उसका इनर टेक्स्ट है यहाँ पे वो हो गया है। हमने local storage से फेच करके उसका नाम यहाँ पे दे दिया है अनुराग। अगर हम यहाँ पे anurag singh procodrr कर देते हैं और फिर एंटर करके reload करते हैं एक बार, तो ये इस तरह से हो जाएगा। अब इसका क्या फ़ायदा, एक बार मैं इसको H2 कर देता हूँ, H2 इसको कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा छोटा हो जाए। हाँ, तो अब इसका क्या फ़ायदा है, इसका फ़ायदा ये है कि जैसे मान लो हमारे इस पेज के ऊपर कोई इनपुट फील्ड होता, यहाँ पर एक इनपुट फील्ड होता, इनपुट, ठीक है, और इनपुट मान लो यहाँ पे इसके ऊपर मैं क्लास दे देता हूँ नेम, तो ये नेम का इनपुट होता। अब मैं कॉन्स्ट लिखता हूँ name input is equal to document dot query selector name. तो इस नेम इनपुट के ऊपर हम एक इवेंट लिसनर लगाएंगे, dot add event listener input, और फिर इसका आ, आ, देखो आ, अभी यहाँ पर आ, एक चीज़ मुझे बताना था ऑलरेडी। चलो मैं यहाँ पे ऐसे मैं बस कंसोल लॉग कर करवा लेता हूँ, event dot target dot value, ये इतना मैंने करवा दिया। तो अभी हम चाहें तो इसका आ, मतलब जो भी इनपुट आ रहा है अभी हम कंसोल लॉग करवा रहे हैं, हम इस इनपुट को यहाँ पे एप्लीकेशंस टैब के अंदर सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको कैसे सेट करेंगे? इसको सेट करने के लिए हमारे पास आ, कोई तरीका होना चाहिए, ठीक है। तो हम बड़े आराम से सेट कर सकते हैं। कैसे? जैसे local storage dot my name is equal to ये कर रहे हैं ना, ऐसे ही हम कर देंगे local storage dot my name. अगर यहाँ पे मैं आपको करके एक बार दिखा दूं एप्लीकेशन टैब में आके, जैसे हम इसको एक्सेस कर रहे हैं ना, local storage dot my name कर रहे हैं, तो हमें ये मिल जा रहा है। अगर मान लो इसको मुझे सेट करना हो, इसको अपडेट करना हो, ठीक है, तो मैं मान लो इसके अंदर आकाश लिख देता हूँ, और जैसे मैं एंटर प्रेस करूँगा आप यहाँ पे देखना, इधर ऊपर जो भी की वैल्यू पेयर है ना, मैं इसको एंटर करता हूँ, इधर देखो ये चेंज होके आकाश हो गया, यानी कि हम इसको अपडेट कर सकते हैं इस तरह से। तो मैं इसको इस तरह से कर दूंगा अपडेट, तो क्या होगा, जैसे जैसे हम टाइप करेंगे बार बार ये कोड जैसे जैसे टाइप करेंगे ये पूरा कोड कॉल होगा, है ना, ये इतना कॉल होगा और हर एक सेकंड हमारी वैल्यू अपडेट होती रहेगी। जैसे कि मैं अगर यहाँ पे लिखूंगा अनुराग, तो ये देखो ये हमारा यहाँ local storage में चेंज हो रहा है तुरंत, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ सिंह, तो यहाँ पे देखो ये चेंज हो रहा है। तो हम local storage को अपडेट कर रहे हैं, ठीक है, local storage को अपडेट कर रहे हैं। अब यहाँ पर हमारा ये अपडेट नहीं हो रहा है, तो एक बार हम reload कर देंगे तो ये अपडेट हो जाएगा। उसको भी हम अपडेट करवा सकते हैं चाहे तो, जैसे जैसे हम उसको सेट कर रहे हैं local storage को, वैसे ही हम इसका inner text is equal to ये कर सकते हैं, चाहे तो ऐसे कर सकते हैं ये चीज़, ठीक है। तो जो भी local storage के अंदर my name को सेट किया गया है उसको सीधा यहाँ पे हम दिखा देंगे। तो अभी अगर हम टाइप करते हैं procoder, तो देखो यहाँ पे भी अपडेट हो रहा है, सब जगह एक ही साथ में अपडेट हो रहा है। तो इस तरह से हम उसकी वैल्यू को अपडेट कर सकते हैं और उसकी वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं। ये हम अपडेट कर रहे हैं, ये हम एक्सेस कर रहे हैं, लेकिन इसको अच्छा तरीका नहीं माना जाता है। इसके लिए एक दूसरा तरीका होता है अपडेट करने के लिए और एक्सेस करने के लिए। तो चलो देखते हैं कैसे इसको एक्सेस करेंगे। तो एक्सेस करने के लिए ये मैं इसको कमेंट कर देता हूँ इस पूरे कोड को, और इसका जो सही तरीका होगा वो होगा। वैसे तुम ऐसे कर दोगे कोई दिक्कत नहीं है, कोई गलती नहीं है, कोई भी परफॉर्मेंस इशू नहीं आएगा, लेकिन रिकमेंडेड जो तरीका होता है वो होता है डॉट गेट आइटम, ये करना होता है। और फिर हमें अपने आइटम का नाम जो भी हमें एक्सेस करना है उसका नाम स्ट्रिंग के अंदर पास करना होता है। तो ये भी काम वैसे ही एग्जैक्ट वैसे ही करेगा, ठीक है। अगर हम localstorage.getitem करेंगे और माई नेम लिख देंगे तो माई नेम के अंदर अभी procoder है तो ये procoder इसके अंदर से आ जाएगा, है ना। तो ये भी एकदम वैसे एग्जैक्ट सेम काम करता है, बस सिंटैक्स अलग है, बस डॉट गेट आइटम करना होता है इसको। और फिर जैसे कि यहाँ पे हम अपडेट कर रहे हैं तो डायरेक्टली इस तरह से नहीं अपडेट करना होता है, इसको करना होता है डॉट सेट आइटम, ठीक है। तो मैं इसको करता हूँ डॉट सेट आइटम और फिर इसमें क्या हमें सेट करना है, माई नेम को सेट करना है। और फिर एक बार मैं उस कोड को अनकमेंट कर देता हूँ, मतलब अनकमेंट नहीं, मतलब ऐसे कमेंट करके रख देता हूँ ताकि आपको पता रहे, इस तरह से भी कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे लिखेंगे डॉट सेट आइटम और फिर यहाँ पे माई नेम, और इसके बाद हम कर देंगे यहाँ पे आ, यहाँ पे क्या करना है, जो भी वैल्यू है यानी कि e dot target dot value, तो हमें ये चीज़ सेट करना है। तो ये करने पर भी सेम काम होगा। और फिर से हम यहाँ पे एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं तो हम यहाँ पे डॉट गेट आइटम सीधा कर देंगे, ये हो गया। तो अभी अगर हम एप्लीकेशन टैब में जाके देखेंगे तो ये देखो, मैं अपना नाम फिर से लिख रहा हूँ तो एग्जैक्ट सेम चीज़ हो रहा है जैसे पहले हो रहा था। और यहाँ पे हमें हमें वैल्यू दिख रही है तुरंत, यहाँ पे हमें अपडेट होता हुआ दिख रहा है, तो सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन डिफरेंस बस यही इतना है कि हम दूसरे तरीके से एक्सेस कर रहे हैं, dot set item dot get item इस तरह से एक्सेस कर रहे हैं। एक डिफरेंस होता है यहाँ पे, अगर हम localstorage.getitem मान लो इस तरह से करते हैं, डॉट एज अगर हम करें तो ये हमें देगा नल, ठीक है, क्योंकि एज हमने इस local storage के अंदर नहीं सेव किया है। अगर हम एज से सेव कर देंगे तो उसकी वैल्यू देगा, लेकिन अगर हम localstorage.age directly करेंगे तो अनडिफाइंड देगा। तो ये एक माइनर सा डिफरेंस होता है कि जब हम गेट आइटम यूज़ करके ऐसी प्रॉपर्टी को सर्च करते हैं जो कि वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती है तब नल आता है, नहीं तो अगर हम डायरेक्टली उसको एक्सेस करते हैं तो अनडिफाइंड आता है। बस ये एक डिफरेंस होता है, बाकी कोई डिफरेंस ऐसा होता नहीं है। तो इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। अभी हम मान लो एज को भी यहाँ पे अगर इनपुट करवाते, अभी दूसरा इनपुट ले लेंगे एज का इनपुट, और एज को भी हम यहाँ पे इनपुट करवाएंगे। तो ये देखो, हाँ, तो अभी हमने ऐसा बना लिया है। मान लो यूज़र ने कुछ टाइप किया होता, जैसे आदर्श, ठीक है, आदर्श टाइप कर दिया यूज़र ने। अब अगर हम पेज को reload कर देते हैं, अगर हम पेज को reload भी कर देते हैं तो ये यूज़र ने जो टाइप किया था आदर्श वो नहीं डिलीट हुआ, क्योंकि हमने उसको जैसे यूज़र ने टाइप किया तुरंत ही हमने उसको local storage में सेव करवा दिया है। अगर हम इसको किसी मेमोरी में स्टोर करवा रहे रहे होते, नहीं तो सीधा हम उस उसके अंदर सीधा स्पैन टैग के अंदर लिख रहे होते तो वो हमारा काम नहीं करता सही से, ठीक है, मतलब काम क्या वो तुरंत डिलीट हो जाता। अगर मैं एक एक बार के लिए आपको इस तरह से दिखा दूं, जैसे हम इनपुट करते हैं local storage का आ, मतलब यहाँ से मैंने हटा दिया, जितना भी local storage का कोड था वो हटा दिया। तो जैसे मैं टाइप करूँगा तुरंत ये नाम तो यहाँ पे लिख के आ रहा है, ठीक है, जो भी मैं टाइप कर रहा हूँ यहाँ पे लिख के आ रहा है, क्योंकि हम तुरंत e dot target dot value is equal to मतलब सेट कर रहे हैं नेम एलिमेंट का जो भी इनर टेक्स्ट है उसके अंदर। लेकिन जैसे हम reload करेंगे गायब हो गया हमारा। तो ये ड्रॉबैक होता है अगर हम डायरेक्टली हम किसी भी एलिमेंट के अंदर वैल्यू सेट करते हैं या किसी भी वेरिएबल के अंदर भी सेट किए होते, मान लो कोई भी वेरिएबल होता है यहाँ पे जो कि तुमने क्रिएट किया होता और यहाँ पे इनपुट वैल्यू या इस किसी भी नाम से, तो वेरिएबल भी क्लियर हो जाता है। अगर मैं यहाँ पे क्लियर कर क्रिएट करके दिखा देता हूँ, let input value is equal to, और फिर जैसे यूज़र यहाँ पे टाइप करेगा मैं लिखूंगा input input value is equal to e dot target dot value. तो यहाँ पर अगर मैं फिर से इस इनपुट वैल्यू को यहाँ पे रख दूंगा तो भी ये हमारा जब तक हम टाइप करेंगे तब तक रहेगा। देखो जब तक मैं टाइप कर रहा हूँ तब तक है। जैसे मैंने reload किया हमारा ये जो भी वेरिएबल था इनपुट वैल्यू ये हो गया अनडिफाइंड। और अगर जैसे मैं टाइप करना शुरू करता हूँ इनपुट वैल्यू के अंदर वैल्यू जाती रहती है, लेकिन जैसे हम पेज को reload करते हैं सारा कुछ अनडिफाइंड जैसे स्टार्टिंग में था वैसा हो जाता है। तो इस तरह से हम local storage में मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ जैसा कि पहले था, तो local storage में सेट करके वहाँ से वैल्यू एक्सेस कर लेंगे तो हमारा मतलब page reload से फ़र्क नहीं पड़ेगा। इवन अगर हम लैपटॉप को स्विच ऑफ करके फिर से ऑन करते हैं ना तो भी वैसे ही रहेगा, बस एक डिफरेंस रहेगा अगर तुम इनकॉग्निटो टैब में चले जाते हो, इसको बोलते हैं प्राइवेट ब्राउजिंग, तो इसका जो भी डेटा है वो क्लियर हो जाता है। अगर तुम यहाँ पे कुछ भी लिखते हो, ठीक है, अगर तुम अनुराग सिंह ऐसा कुछ लिखते हो तो ये देखो यहाँ पे अपडेट भी नहीं हो रहा है। एक मिनट अगर मैं इसको दिखाऊं तो इसका डेटा अपडेट नहीं हो रहा। अगर मैं यहाँ पे टाइप करूँ तो हाँ मैंने कुछ यहाँ पे कोड में चेंजेस कर दिए हैं। आ, ये सेट नहीं कर रहा हूँ मैं, ये सेट नहीं कर रहा हूँ इसीलिए। तो यहाँ पर अगर मैं टाइप करता हूँ तो ठीक है, यहाँ पे local storage काम कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं नाम अपना लिखता हूँ, मैं गलत क्यों लिख रहा हूँ बार बार, तो ये नाम लिख दिया। अभी अगर मैं यहीं पे reload कर रहा हूँ तब तक ठीक है, ठीक है, लेकिन इसको अगर मैं क्लोज़ कर दूंगा, इस टैब को क्लोज़ करके, देखो अभी मैं दूसरा टैब उसके साइड में मैंने ओपन कर लिया है, तो तब तक ये ठीक है, तब तक चल रहा है। लेकिन अगर मैं एकदम से क्लोज़ करके, मैंने एकदम से क्लोज़ कर दिया, अभी अगर मैं दूसरा इनकॉग्निटो टैब खोलता हूँ फिर से, तो ये जा चुका है। तो इनकॉग्निटो टैब के केस में क्लियर हो जाता है, क्योंकि इनकॉग्निटो का वही पर्पज़ होता है कि जो भी लोकल डेटा है सब कुछ क्लियर हो जाए। बाकी नॉर्मल टैब्स जो होते हैं उसमें कुछ भी नहीं क्लियर होगा, उसमें तुम उसको क्लोज करके फिर से ओपन करोगे तब भी चलेगा। मैंने ऑलरेडी करके दिखाया था। तो ये हो गया। अब हम एक सिंपल स्ट्रिंग को स्टोर कर सकते हैं, और बेसिकली इसके अंदर स्ट्रिंग ही स्टोर होती है, स्ट्रिंग के अलावा कुछ भी नहीं स्टोर होता है। लेकिन तुम देखोगे कि इसके अंदर बड़े बड़े ऑब्जेक्ट्स को भी स्टोर किया जाता है। तो चलो उसके पहले एक बार हम ऑब्जेक्ट को स्टोर करने से पहले हम एक बार यहाँ पे एज को भी स्टोर करवा लेते हैं। जैसे मैं एक एज का इनपुट ले लेता हूँ, एज, और फिर ये हो गया H2, फिर एक H3 में ले लेता हूँ यहाँ पे I am, यहाँ पे लगा देता हूँ स्पैन ईयर्स ओल्ड, और फिर यहाँ पे दे देता हूँ एक क्लास एज टैग, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इन दोनों को मैं डुप्लीकेट कर दूंगा और यहाँ पे कर दूंगा एज, और इसको भी कर देंगे एज। तो एज एलिमेंट हो गया। अब सेम चीज़ इसके साथ भी करूँगा, मैं इसको डुप्लीकेट कर देता हूँ और यहाँ पर हम कर देंगे एज, मैं इसको चेंज कर देता हूँ एज, इसको भी चेंज कर देता हूँ एज, और माई एज इसको कर देते हैं हम, और यहाँ पे भी माई एज हो जाएगा, और फिर यहाँ पे ये नेम एलिमेंट नहीं, ये एज एलिमेंट हो जाएगा।
तो इतना कोड जो है हमारा हो गया एज के लिए। अगर हम एज को टाइप करेंगे अब तो एज भी हमारा यहाँ पे आ, आ, आने लगेगा ऑटोमेटिक। अगर मैं लिखता हूँ थर्टी एट्टी नाइन तो हम अभी नेम को ही अपडेट कर रहे हैं शायद। ये एक मिनट, इनपुट इवेंट लिसनर, हाँ my name को ही मैं अपडेट कर रहा हूँ। यहाँ पे भी मुझे करना पड़ेगा एज, तो नेम 89 हो गया है अभी। आ, एक बार मैं नेम को फिक्स कर देता हूँ और फिर अगर एज को मैं टाइप करता हूँ 89 या कुछ भी जो भी एज मैं टाइप करूँगा यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, तो अभी इसका टाइप मैं इनपुट इनपुट का टाइप मैं कर सकता हूँ नंबर, क्योंकि एज नंबर ही होता है। तो ये हो गया। और फिर मैं फिर से यहाँ पे अगर अपना नाम टाइप करता हूँ और एज टाइप करता हूँ तो यहाँ पे आ, ये दोनों चीज़ आ रही है। और इसको मैंने एच थ्री किया था, मुझे एच थ्री करना था इसको, तो ये हो गया। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हम मल्टीपल की वैल्यू पेयर्स यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं और फिर उसको एक्सेस भी कर सकते हैं। जैसे एक को एक्सेस करते हैं वैसे कई सारे की वैल्यू पेयर्स को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये हो गया सिंपल स्ट्रिंग्स कैसे हम स्टोर कर रहे हैं। अगर हमें कोई बड़ा ऑब्जेक्ट स्टोर करना होता, जैसे कि मैं माई एज और माई दिस थिंग क्या बोलते हैं, माई एज और माई नेम को अलग अलग नहीं स्टोर करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि एक ही एक ही बड़ा सा ऑब्जेक्ट हो, उसी के अंदर हम दोनों चीज़ें स्टोर करें, तो वो भी कर सकते हैं। जैसे कि ये है हमारा, तो यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रक्चर चेंज करना पड़ेगा। इसको मैं आ, चलो इसी को मैं चेंज करता हूँ थोड़ा सा। तो यहाँ पर डॉट गेट नेम नहीं होगा, यहाँ पर हम एक बार मैं इस पूरे चीज़ को कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक। तो फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, हम जैसे ही नेम इनपुट होगा, नेम को इनपुट, और हाँ यहाँ पर हम क्लियर कर सकते हैं इसको, अगर हम चाहें तो इसको यहाँ से क्लियर कर सकते हैं, तो सारी की वैल्यू पेयर्स क्लियर हो जाएंगी। अब इसको JavaScript का यूज़ करके भी क्लियर कर सकते हैं, उसको भी हम देख लेंगे अभी कैसे JavaScript का यूज़ करके क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ये एक इवेंट लिसनर लगाता हूँ नेम इनपुट के ऊपर, डॉट ऐड इवेंट लिसनर, और फिर से इनपुट इवेंट ही लगा लगाएंगे, और फिर यहाँ पर इवेंट, तो ये हो गया। अब हमें क्या करना है, एक हम ऑब्जेक्ट बना लेते हैं बड़ा सा, ठीक है, कॉन्स्ट माई डेटा या यूज़र डेटा या माई डेटा कर सकते हैं, जिसके अंदर हम लिख देते हैं ऑलरेडी हम यहाँ पे लिख देंगे नेम, ठीक है, या माई नेम, माई नेम या नेम ही कर देते हैं, name is equal to empty string कर देंगे, और एज इज इक्वल टू, हाँ एज इज इक्वल टू भी एम्प्टी स्ट्रिंग कर देते हैं, एम्प्टी स्ट्रिंग या कुछ भी कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो नेम और एज हमने कर दिया। अभी इसको जैसे ही हमारा ये इनपुट मतलब इवेंट होगा, ये हमारा पूरा ये कॉल बैक फंक्शन कॉल होगा, और जैसे ही कॉल होगा हम क्या करेंगे, इस माई डेटा के अंदर जो भी है आ, ये नेम नेम प्रॉपर्टी को अपडेट करेंगे e dot target dot value. तो हम अपने इस ऑब्जेक्ट को अपडेट करेंगे और फिर अपडेट करने के बाद हम इसको अपने Local Storage में सेव करेंगे। Local Storage में कैसे अपडेट करेंगे या सेव करेंगे, तो localstorage.setitem होता है, और सेट आइटम करेंगे क्या, माई डेटा। इस बार हम पूरा का पूरा डेटा ही सेट कर देंगे, और उसके बाद हम अगर यहाँ पे डाल दें माई डेटा, माई डेटा जो कि ऑब्जेक्ट है पूरा, तो ये क्या होगा, अगर हम अपने इसमें आके देखेंगे अपने इस एप्लीकेशन टैब में, तो मैं जैसे ही नाम लिखना टाइप करता हूँ तो माई डेटा नाम से ये एट्रीब्यूट तो आ गया, मतलब की तो आ गई है, लेकिन इसकी वैल्यू जो है ये ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट करके आ रही है। अब ये क्या दिक्कत है, तो ये इसलिए है क्योंकि हम ये Local Storage के अंदर हम केवल स्ट्रिंग्स को सेव कर सकते हैं, हम पूरे के पूरे ऑब्जेक्ट को नहीं सेव कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट को एज इट इज़ नहीं सेव कर सकते हैं, हमें उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना होगा। तो स्ट्रिंग में कैसे कन्वर्ट करेंगे, अभी तक ये चीज़ भी हमने नहीं, नहीं देखा है, तो अभी देख लेते हैं। जैसे कि हमारे पास ये माई डेटा नाम से जो भी ऑब्जेक्ट है उसके अंदर नेम है, नेम है जो भी आधा आधा अधूरा मैंने नाम टाइप किया, और फिर age is equal to empty string है, तो ये हो गया। अगर मैं यहाँ पे करता हूँ जेसॉन डॉट स्ट्रिंगिफाई, आप ये समझ लो कि किसी भी ऑब्जेक्ट को हम एक स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, जेसॉन डॉट स्ट्रिंगिफाई अगर कर देंगे और फिर उस ऑब्जेक्ट का नाम बता देंगे कौन सा ऑब्जेक्ट है, मतलब ऑब्जेक्ट उसके अंदर अगर हम डाल देते हैं तो हमें एक स्ट्रिंग मिल जाएगा, काफ़ी लंबी सी स्ट्रिंग मिल जाएगी। तो बेसिकली जो भी हमारा ऑब्जेक्ट था माई डेटा वो अब स्ट्रिंग के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो चुका है, और ये ऐसी वैसी स्ट्रिंग नहीं है, ये काफ़ी स्पेशल टाइप की स्ट्रिंग है, इसको बोलते हैं जेसॉन स्ट्रिंग। इसको हम अगर चाहें तो फिर से कन्वर्ट करके एक ऑब्जेक्ट में बदल सकते हैं। ऑब्जेक्ट में कैसे बदलेंगे, अगर मैं इसको कॉपी करूं, मान लो ये हमारे पास स्ट्रिंग है, ठीक है, अगर मैं इसको कॉपी करता हूं तो फिर अगर हम टाइप करें जेसॉन डॉट पार्स, अगर इसके अंदर हम ये पूरी स्ट्रिंग डाल देते हैं ये जो पूरी स्ट्रिंग थी इसको अगर डाल देंगे तो ये हमें एक वैसे ही ऑब्जेक्ट रिटर्न करके दे देगा जैसे कि हमारे पास ऑलरेडी ऑब्जेक्ट था। तो हम एक ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं जेसॉन डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज करके। और एक जो भी जेसॉन स्ट्रिंग है, जब ये स्ट्रिंग में बन जाता है ना एक ऑब्जेक्ट, तब उसको बोलते हैं जेसॉन स्ट्रिंग, एक जेसॉन के फॉर्मेट में है, तो ये वैलिड जेसॉन स्ट्रिंग है। अगर हम इसको चाहें तो हम जेसॉन डॉट पार्स का यूज करके फिर से कन्वर्ट कर सकते हैं back to the previous object जिसको हमने कन्वर्ट किया था, मतलब फिर से एक वैलिड ऑब्जेक्ट बन जाएगा। अब इसमें बहुत ही बारीकी से एकदम हर एक चीज़ एक रीज़न की वजह से, अगर हम यहाँ से अगर मान लो ये सिंगल कोट डबल कोट हटा देते हैं और फिर एंटर प्रेस करते हैं तो देखो क्या होगा, ये एरर देगा, ये अनएक्सपेक्टेड प्रॉपर्टी और नेम, और फिर ये सिंटैक्स एरर, बेसिकली ये अब वैलिड जेसॉन स्ट्रिंग नहीं रही, तो उसके लिए वैलिड जेसॉन स्ट्रिंग ही होना चाहिए। तो चलो हम इसको सेव करवाते हैं जेसॉन डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज़ करके। तो हम सेव जब करवाएंगे तो हम कर देंगे जेसॉन डॉट स्ट्रिंगिफाई और यहाँ पे अपना डेटा डाल देंगे। तो जैसे हम यहाँ पे अपना नाम टाइप करेंगे अनुराग, ये एक बार मैं खोल लेता हूँ एप्लीकेशंस टैब, यहाँ पे ये एप्लीकेशंस टैब खुल गया। यहाँ पे मैं एक बार टाइप करता हूँ अनुराग, और अभी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमने केवल एम्प्टी एम्प्टी सब कुछ सेव किया है, तो इधर देखो एकदम एम्प्टी है सब कुछ, ठीक है। और इसका एकदम ऑब्जेक्ट के फॉर्मेट में यहाँ पे नीचे दिखाता है। अगर हम कोई ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंगिफाई करके स्टोर करते हैं यहाँ पे, तो उसका एकदम ऑब्जेक्ट वाला फॉर्मेट यहाँ पे अच्छे से दिखाता है। वही समझ लो जेसॉन डॉट पार्स करके ये दिखा रहा है नीचे। तो अगर मैं इसको यहाँ पे कुछ टाइप करता हूँ अनुराग, तो आप देख रहे हो ये एकदम रियल टाइम में स्टोर हो रहा है, यहाँ पे अपडेट हो रहा है। तो इसमें मैं लिख देता हूँ अनुराग सिंह, तो ये पूरा हो गया नेम। अब एज को हम अभी अपडेट नहीं कर रहे हैं, तो चलो एज को भी अपडेट कर लेते हैं। सेम कोड रहेगा, यहाँ पे बस हमें एज कर देना है, इसको एज इनपुट के ऊपर लगा देना है, और my data dot age, age को हम अपडेट करेंगे। और यहाँ पे भी बस एज को अपडेट करके फिर आ, हम एज बस इस डेटा के अंदर अपडेट कर रहे हैं, लेकिन फिर इसी डेटा को हम अपने जेसॉन के अंदर, मतलब जेसॉन में करके अपने local storage में सेट कर रहे हैं। तो चलो देखते हैं एक बार, अगर मैं इसको अपडेट करता हूँ यहाँ पे, ये नेम तो हो गया, ठीक है। अगर मैं एज को टाइप करता हूँ, मान लो मैं 25 लिखता हूँ, तो ये देखो 25 यहाँ पे हमारा एज तो हो गया, लेकिन हमारा नेम फिर से सेट हो गया है बैक टू जो भी पहले था। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, ये जो हमारा डेटा है पूरा, ये जो हम अभी यहाँ पे ऐसे ही एम्प्टी ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं, तो इसको चाहें तो हम आ, ऐसे करेंगे, चाहे तो नहीं, हमें करना होगा कि हमें अगर हमारे local storage के अंदर ये आ, मतलब अगर ये ऑब्जेक्ट है ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो वहाँ से उठाना है, नहीं तो फिर हमें एम्प्टी ऑब्जेक्ट क्रिएट करके या एम्प्टी इस तरह से क्रिएट करके देना है। तो हम क्या करेंगे, ये जब ऑब्जेक्ट को क्रिएट करेंगे हम अपने ऑब्जेक्ट को, तो यहाँ पे करेंगे localstorage.getitem, और फिर जो भी गेट आइटम करेंगे तो क्या रहेगा, एक पूरा स्ट्रिंग रहेगा लंबा सा, है ना। तो यहाँ पे हम गेट आइटम करेंगे माई डेटा, इस तरह से अगर करते हैं तो अभी यहाँ पे अगर हम आके देखें तो localstorage.getitem, तो यहाँ पे अभी है माई डेटा, ठीक है, मतलब माई डेटा ये पूरा का पूरा स्ट्रिंग के फॉर्मेट में आ गया है। तो हमें इसको कन्वर्ट करना होगा ऑब्जेक्ट के फॉर्मेट में। तो ऑब्जेक्ट में कैसे कन्वर्ट होगा, ये जो पूरा का पूरा ये डेटा है इसको हमें करना पड़ेगा JSON dot parse, JSON dot parse करेंगे तो ये हमें एकदम ऑब्जेक्ट के फॉर्मेट में मिल जाएगा। तो हमें इतना कोड यहाँ पे लिख देना है। तो इतना कोड लिखने से क्या होगा, हम अपने वहाँ से क्या बोलते हैं local storage से उठा के यहाँ पे हम अपने डेटा को स्टोर कर देंगे, डेटा को यहाँ पे सेव कर देंगे, ठीक है। और फिर यहाँ पे हमें लगाना होगा और का सिंबल, और फिर यहाँ पे एम्प्टी ऑब्जेक्ट रख सकते हैं। तो इससे क्या होगा, अभी अगर हमारे बैकएंड में, बैकएंड बोल रहा हूँ, अगर हमारे local storage में कोई भी डेटा नहीं है तो इतना चीज़ हो जाएगा नल, ठीक है। और इतना चीज़ जब नल हो जाएगा तो हम इस अपने माई डेटा को एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट बना देंगे, तो ये और नल इस तरह से, मतलब और एम्प्टी ऑब्जेक्ट इस तरह से हो जाएगा। तो एक बार फिर से अगर हम इसको reload करें, और ये हो सकता है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगा हो, लेकिन अभी तुम खुद से ट्राई करोगे, खुद से देखो कैसे काम कर रही हैं चीज़ें, तो हो जाएंगी, आ, मतलब समझ में आ जाएगा। अगर कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में Telegram group का लिंक है, वहाँ पे आके तुम पूछ सकते हो। तो यहाँ पे अगर मैं इसको टाइप करना शुरू करता हूँ, मैं लिखता हूँ अनुराग, ठीक है, और फिर से मैं यहाँ पे एज टाइप करता हूँ फोर्टी। तो आ, ये कुछ तो गड़बड़ है, ये मेरा एज यहाँ पे अपडेट हो रहा है क्योंकि मैं यहाँ पे, मैंने यहाँ पे नेम ही लिखा है, मैंने इसको चेंज तो किया था, एज एज चेंज किया था, पता नहीं कैसे नेम हो गया, फिर से कहीं गलती हो गई होगी। मैं यहाँ पे लिखता हूँ अनुराग और फिर से मैं एज को मैं करता हूँ फोर्टी, तो देखो मेरा नेम अलग अपडेट हो रहा है और एज अलग अपडेट हो रहा है, ठीक है। अब इसको हमें यूज़ करना है यहाँ पे दिखाने के लिए, तो एक बार हम reload करके देख लेते हैं कि हमारा यहाँ पे डेटा जो भी है वो गायब नहीं होता है। और एक बार फिर से अगर हम टाइप करेंगे तो हम अनुराग टाइप कर रहे हैं, यानी कि नेम को टाइप कर रहे हैं, तो नेम ही अपडेट हो रहा है, एज हमारा वैसे का वैसा ही है क्योंकि हमने अपने local storage से स्टार्टिंग में उठा लिया था। अगर मैं इसको 25 करता हूँ तो ये इतना आ रहा है। अब इसको हमें यूज़ करके अपने ब्राउज़र के ऊपर दिखाना है, तो यूज़ कैसे करेंगे हम, आ, यहाँ पर हमने किया था, मैं खुद से ही करके यहाँ पे ऐसे ही कर देता हूँ। तो यहाँ पर जब भी हम करेंगे तो नेम डॉट हम सीधा कर सकते हैं name dot E E dot target dot value इस तरह से भी कर सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि हम सीधा इनपुट इवेंट के अंदर हैं, लेकिन हम उस तरह से भी कर सकते हैं कि local storage से जो भी वैल्यू सेट की है उसको हम गेट करें फिर अपडेट करें। तो इस केस में वो उतना ज़्यादा सेंस नहीं बनाता है, हम वही सेम चीज़ ऐसे भी कर सकते हैं, name dot inner text, inner text अगर करेंगे इज इक्वल टू ये कर देंगे, और यहाँ पे हम age dot inner text text कर देंगे। तो अभी देखो अभी हम रिफ्रेश कर रहे हैं तो हमारे इस पे नहीं आ रहा है, हमारे इस डॉम पे यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है। ये केवल तभी रिफ्लेक्ट होगा जब भी जब भी हमने कोड लिखा, जब हम टाइप करेंगे। अगर हम यहाँ पे लिख रहे हैं तो इधर अपडेट हो रहा है। तो हम इसको ऐसा किस तरह से बना दें कि जैसे हम reload करें हमारे local storage से डेटा उठा के फिर से अपडेट कर दे इसको। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक कोड लिखेंगे, अपना ये कोड रहेगा। ये हम जैसे ही अपने पेज को reload करते हैं, माई डेटा के अंदर local storage से डेटा लेके हम यहाँ पे रखते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर बस एक दो लाइन लिखना है, ये लिखना है age element dot inner text is equal to ये कर देना माई डेटा डॉट एज, और फिर यही चीज़ हो जाएगा नेम के लिए, नेम। तो अगर हम पेज को reload करेंगे तो देखो वहाँ से हमारे local storage से इसने डेटा को फेच कर लिया, डेटा को उठा लिया। और इसको हम नीचे नहीं चाहे तो ऊपर भी लिख सकते हैं, यहाँ पे भी। तो ये हो गया। अभी यहाँ पर अगर हम reload करते हैं तो जो भी हमारे local storage के अंदर डेटा था वहाँ से उठ के आ गया है। और मैं यहाँ पे अगर सिंह भी लिखता हूँ तो ये आ, अभी वो पूरा हम इसको स्क्रैच से अपडेट कर रहे हैं, वो हम ऐड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर हमें कोई नया नाम लिखना है तो हमें पूरा लिखना पड़ेगा अनुराग सिंह, और फिर यहाँ पे हमें लिखना होगा जो भी एज हम लिखना चाह रहे हैं, मान लो थर्टी फोर मैंने लिख दिया। तो hi my name is Anurag Singh, I am thirty four years old. और इसको अगर मैं reload भी करता हूँ तो हमारा ये डेटा जाएगा नहीं, क्योंकि हमने local storage के अंदर सेव कर रखा है। और हमने local storage के अंदर इस बार हमने अलग अलग नहीं सेव किया, हमने एक ही की, एक ही की के अंदर इसको स्टोर किया है, जो कि नाम है माई डेटा, और उसको हमने जेसॉन डॉट स्ट्रिंगिफाई करके स्ट्रिंग के फॉर्मेट में स्टोर किया है। और फिर हम उसको जब एक्सेस करते हैं तो जेसॉन डॉट पार्स करके फिर से एक नया ऑब्जेक्ट बना लेते हैं।
और अगर हम इस डेटा को डिलीट कर दें, अगर इस पर राइट क्लिक करेंगे तो देखो डिलीट का ऑप्शन आता है, तो हम इसको ऐसे राइट क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं। तो चलो मैंने डिलीट कर दिया। अब जब मैंने डिलीट कर दिया तो हमारे local storage के अंदर कोई डेटा नहीं मिलेगा इसको। तो देखो ये क्या होता है, अगर हम इसको रिलोड करेंगे तो अनडिफाइंड आएगा, ऐसा जैसा कि मैंने एक्सपेक्ट किया था ऑलरेडी, तो ये अनडिफाइंड आ गया है। अब अनडिफाइंड इसीलिए आया है क्योंकि हमारा ये जो है माई माई डेटा अभी ये एम्प्टी ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो एम्प्टी ऑब्जेक्ट है इसीलिए हम आ, इसको क्या बोलते हैं, इसको जो सेट कर रहे हैं यहाँ पे नेम को, तो ये अनडिफाइंड यहाँ से आ जाएगा और ये अनडिफाइंड हमारे ब्राउजर के अंदर दिखने लगेगा। तो हम यहाँ पे एक कंडीशन लगा सकते हैं कि यहाँ पर एक कंडीशन लगा सकते हैं, if my data dot name and, या फिर अलग अलग कंडीशन लगा सकते हैं नेम के लिए अलग से। अगर नेम वाली वैल्यू है तो नेम दिखा दो, सेट कर दो, और अगर एज वाली वैल्यू है if my data dot age, अगर ये चीज़ है तभी एज को सेट करो, यानी कि अगर ये दोनों चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं तभी सेट करना, नहीं तो नहीं सेट करना है। तो अभी अगर हम रिलोड करेंगे तो अनडिफाइंड यहाँ पे नहीं आएगा। अब यहाँ पे जब कोई वैल्यू रहेगी तो हमने डिलीट कर दिया तो अभी हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ से आ रहा है, ठीक है, ये इतना पार्ट पूरा नल हो जा रहा है। अगर हम यहाँ पे आके देखेंगे तो ये हो जाएगा नल, क्योंकि अभी हमने देखा था जब हमारा पूरा ऑब्जेक्ट जो है जब हमारे इसके अंदर नहीं होता है कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी की जब यहाँ पे नहीं होती है, तो हम अगर localstorage.getitem ऐसा करते हैं तो वो नल आ जाता है। तो इसीलिए हमारा ये अभी इतना पार्ट हमारा नल हो गया है, तो ये और ऑपरेटर के कारण ये एम्प्टी ऑब्जेक्ट उसके अंदर जाके सेव हो जा रहा है। तो ये हो गया, इतना हमने इम्प्लीमेंट कर लिया है। अभी एक बार हम इसको अपडेट करते हैं यहाँ पे, और अपने कोड का, जैसे हमने यहाँ पे राइट क्लिक करके डिलीट किया ना, अपने हम कोड का यूज़ करके डिलीट करना सीखेंगे। तो जैसे अगर हम अनुराग सिंह यहाँ पे लिख देते हैं और फिर से यहाँ पे एज लिख देते हैं थर्टी फोर या कुछ भी, तो इतना मैंने लिख दिया। और यहाँ पे अगर सेलेक्ट करेंगे तो इसका पूरा ऑब्जेक्ट फॉर्मेट दिखाएगा। अभी अगर हम कंसोल ड्रॉर के अंदर आ जाएं और हम चाहें तो पूरा का पूरा डेटा क्लियर कर सकते हैं, चाहे तो हम एक एक करके भी क्लियर कर सकते हैं। मान लो यहाँ पे और भी डेटा होता, और भी डेटा हम ऐड कर सकते हैं कोड का यूज़ करके भी। हमने देखा है कैसे ऐड करते हैं, dot set item dot get item करके एक्सेस करते हैं, डॉट सेट आइटम का यूज़ करके सेट करते हैं। तो यहाँ पे मान लो एक और डेटा होता, मान लो यूज़र टू, इस तरह से कुछ होता, और यहाँ पे बस केवल नाम लिखा होता आ, आकाश बस।
बस केवल ये नाम लिखा होता। तो हम चाहें तो एक एक को भी डिलीट कर सकते हैं, चाहे तो पूरे को डिलीट कर सकते हैं। तो एक बार देखते हैं पूरे को कैसे डिलीट करेंगे। तो पूरे को डिलीट करने के लिए ये वाली बटन है, क्लियर ऑल, ठीक है। तो इसको अगर मैं दबा देता हूँ तो पूरा का पूरा डिलीट हो जाएगा। एक बार मैं डिलीट करके दिखा देता हूँ, ये पूरा डेटा डिलीट हो गया। अब अगर हम reload करेंगे तो यहाँ पे कुछ नहीं आएगा। तो एक बार हम अपने डेटा को सेट कर देते हैं यहाँ पे, और मैं कर देता हूँ ये एज भी, और यहाँ पे मैं एक और डेटा डालता हूँ। यहाँ पर मैं करूँगा यूज़र यूज़र टू या यूज़र वन, और इसका नाम मैं लिख देता हूँ आकाश। ये इतना सेट हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, अगर हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और डिलीट करेंगे तो एक एक करके डिलीट होगा। तो अभी हम देखते हैं पूरा कैसे डिलीट करेंगे। Local storage dot clear, अगर ये एक फंक्शन है, अगर local storage डॉट क्लियर ये फंक्शन कॉल कर दोगे कहीं भी अपने कोड के अंदर भी या तो अपने कंसोल के अंदर भी, तो पूरा का पूरा डेटा क्लियर हो जाता है पूरा। जैसे समझ लो क्लियर ऑल बटन दबा दिया है। अगर हम एक एक को डेटा, एक एक डेटा को क्लियर करना चाहते हैं तो हमें उसका नाम बताना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे आ, नाम लिखते हैं और फिर एज लिखते हैं, इतना लिख दिया। अब यहाँ पे एक और मैं मैनुअली डेटा को यूज़र यूज़र को मैं ऐड कर देता हूँ, यूज़र वन को, और इसका नाम फिर से वही दे देता हूँ जो कि पहले था। अब अगर मुझे एक एक को डिलीट करना है, जैसे कि हम राइट क्लिक करके डिलीट करते हैं कुछ इस तरह से, अगर राइट क्लिक और डिलीट ये वाला करना है तो हमें क्या करना होगा, local storage dot remove item. अब रिमूव आइटम के अंदर हमें नाम बताना होगा किस आ, किस आइटम को तुम्हें रिमूव करना है। तो यूज़र वन को अगर रिमूव करना है तो यूज़र वन डाल के एंटर दबा दो, देखो यूज़र वन डिलीट हो गया यहाँ से। अब बचा है केवल माई डेटा। अगर माई डेटा को भी रिमूव कर दोगे तो ये यहाँ पे हमारा यहाँ से भी गायब हो जाएगा। अगर अभी हम reload करते हैं तो ये ठीक है, चल रहा है, लेकिन अगर मैं माई डेटा को भी रिमूव कर दूँ अपने कंसोल से तो किस तरह से रिमूव करेंगे, ये करेंगे local storage dot remove item और फिर यहाँ पे डाल देंगे माई डेटा, और ये डाल के जैसे एंटर करेंगे यहाँ से गायब हो गया। अभी हमारे पेज के ऊपर है क्योंकि हमने पेज के ऊपर ऑलरेडी लगा दिया है, लेकिन अगर हम पेज को reload करेंगे तो सब कुछ एम्प्टी हो जाएगा। तो इस तरह से हम एक एक आइटम को सेट कर सकते हैं, गेट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं और रिमूव ऑल भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हम local storage का यूज़ करके अपने एप्लीकेशन के अंदर एक ऐसा सिस्टम बना सकते हैं कि अगर हमारा एप्लीकेशन reload हो जाए, बंद हो जाए, डिलीट हो जाए, मतलब मैं अगर चलो एक बार मैं इसको बंद कर देता हूँ, अपने वी एस कोड को भी बंद कर देता हूँ। अब यहाँ पर हमारे कोई भी टैब नहीं है, ठीक है, सारे टैब्स को मैंने बंद कर दिया। तो अगर मैं फिर से वी एस कोड को ओपन करूँगा, मैं वी एस कोड को ओपन कर रहा हूँ और फिर यहाँ पे मैं इसको ओपन विथ लाइव सर्वर करता हूँ तो भी इसको पता है कि मैंने अपना नाम लिखा था अनुराग और एज डाली थी नौ सौ नवासी, ठीक है, नौ सौ नवासी, नाइन हंड्रेड एट्टी नाइन एज मैंने डाली थी। तो ये होता है फ़ायदा Local Storage का। अब इसी का यूज़ करके नेक्स्ट वीडियो में हम अपना to do list, to do list तो नहीं है, फोकस ऑन टुडे वाली जो ऐप है उसको हम कंप्लीट करेंगे, ताकि अगर कोई भी यूज़र अपना जो भी गोल है उसको एंटर कर दे तो फिर रिलोड करने पे गायब ना हो जाए चीज़ें। तो हम ऐसे ही करेंगे, अपने Local Storage के अंदर सेव कर लेंगे, फिर यूज़र चाहे जितनी बार रिफ्रेश करे, जब तक वो खुद से डिलीट नहीं करेगा, खुद से क्लियर नहीं करेगा, तब तक हम क्लियर नहीं करेंगे उसको। तो ये हो गया Local Storage. अभी यहाँ पे एक दो चीज़ें और आपको जानने की ज़रूरत है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि ये जो Local Storage जिसके अंदर हमने माई डेटा को स्टोर किया है, ये बस केवल इसी यूआरएल को एक्सेस होगा, ठीक है। इसी यूआरएल को, यानी कि H T T P colon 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 नहीं, H T T P colon slash slash, फिर ये जो भी है एक सौ सत्ताईस डॉट डॉट ज़ीरो ऐसा करके, फिर वन कॉलन और फिर यहाँ पे फाइव थाउजेंड डबल ज़ीरो, तो इसी को एक्सेस होगा। फिर उसके आगे अगर हम कुछ भी लगाते हैं, मान लो index dot H T M L लगाते हैं या home dot H T M L जो कि ऑलरेडी हमारे इस पेज के अंदर नहीं है, तो यहाँ पे हमें एक्सेसिबल होगा। लेकिन अगर हम किसी और यूआरएल पे जाते हैं, थोड़ा सा भी चेंज होगा। अगर हम यहाँ पे एक बार बैक चले जाते हैं और एक बार मैं कंट्रोल सी कंट्रोल we करता हूँ तो यहाँ पे एच टी टी पी है। अगर मैं इसको एच टी टी पी एस कर देता हूँ तो वैसे ये खुलेगा ही नहीं, और यहाँ से भी देखोगे तो ये Local Storage से गायब हो चुका है, यानी कि Local Storage वहीं पे अवेलेबल होगा हमें जहाँ पे इसको हमने सेट किया था, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि एक वेबसाइट का Local Storage कोई दूसरी वेबसाइट एक्सेस कर ले, ऐसा नहीं होता है। तो एक जिस पर्टिकुलर ओरिजिन पे, जिस पर्टिकुलर यूआरएल पे हमने सेट किया था डेटा को, वहीं पे एक्सेस होगा। तो अभी मैं तुम्हें एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे reload करता हूँ तो फिर से इस हम यूआरएल पे आ गए हैं, और इस यूआरएल पर इतना चीज़ मैटर करता है, इतना चीज़ हमारा सेम होना चाहिए, इतना एच टी टी पी से लेके और यहाँ तक सेम होना चाहिए, ये एच टी टी पी एस नहीं होना चाहिए, ठीक है। इतना चीज़ सेम होना चाहिए। फिर उसके बाद स्लैश अगर करके कोई भी अलग अलग पेजेस हैं तो वहाँ पे चलता है, ठीक है, तो वहाँ पे आएगा। अगर अलग अलग पेजेस पे सेम वेबसाइट के अलग अलग पेजेस पे एक्सेस होगा, लेकिन दूसरी वेबसाइट के अलग पेज पे नहीं एक्सेस होगा, ठीक है। तो जैसे कि मान लो अगर गूगल डॉट कॉम का अगर कोई डेटा है, अगर हम यहाँ पे सर्च करें गूगल डॉट कॉम, ठीक है, तो इसका जो भी Local Storage है, जो भी Local Storage है वो केवल गूगल डॉट कॉम एक्सेस कर पाएगा। इसको W W dot Google dot com access कर पाएगा, लेकिन जैसे कि maps dot Google dot com ये नहीं एक्सेस कर पाएगा उसको, ठीक है। तो आ, ये होता है, अलग अलग सब डोमेन भी अगर चेंज हो जाता है तो भी आ, वो एक्सेसिबल नहीं होता है। अगर हम यहाँ पे आ जाएं कहाँ गया, अगर मैं इस प्रोजेक्ट को डुप्लीकेट कर लेता हूँ, अगर मैं इसको रिवील इन फाइल एक्सप्लोर करूँ और इस पूरे प्रोजेक्ट को local storage वाले को मैं डुप्लीकेट करके इसको मैं ओपन कर लेता हूँ दूसरे वी एस कोड के विंडो में, तो इसको भी मैं लाइव सर्वर के साथ अगर ओपन करूँगा तो ये दूसरे पोर्ट पर स्टार्ट होगा। अभी जो हमारा पुराना एप्लीकेशन था वो स्टार्ट हुआ था 5001 पे, ये जो पुराना था वो हुआ था 5000 पे, नया वाला एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है 5000 पे। और यहाँ पे देखो local storage का कोई भी डेटा नहीं है, ठीक है। हमारा कोड सेम है, हमारा JavaScript सेम है, एचटीएमएल सेम है, सब कुछ सेम है और वी एस कोड में ही हमने ओपन किया, लेकिन यहाँ पे local storage का एक्सेस नहीं है, यहाँ पर है, ठीक है। इसको तुम खो, खोलोगे, बंद करोगे, कुछ भी करोगे, यहाँ पे local storage का एक्सेस रहेगा। तो जिस यूआरएल पर सेट किया गया था, जिस ओरिजिन पर सेट किया गया था local storage को, उसी यूआरएल पे एक्सेस होता है उसका। अगर हम यहाँ पे कुछ सेट कर देंगे तो इधर ही एक्सेस होगा। अगर हम यहाँ पे मान लो डाल देते हैं आदर्श, ठीक है, और यहाँ पे डाल देते हैं 18, तो ये हो गया, ठीक है। ये आदर्श का नाम मैंने गलत डाल दिया, तो इतना हमने सेट कर दिया। तो अब इस यूआरएल का डेटा यहाँ पर है, ठीक है, और इस यूआरएल का डेटा यहाँ पर है, मतलब दोनों डेटा सेपरेट है, अलग अलग यूआरएल के लिए अलग अलग मेमोरी होती है और उसका डेटा अलग होता है, ठीक है। हम एक दूसरे को एक्सेस नहीं कि यहाँ पे हमने सेट किया था तो यहाँ पे भी वो, वो अवेलेबल हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। दोनों की अलग मेमोरी है, अलग लोकेशन है, अलग अलग जगह पे सेव होती हैं और एकदम सेपरेशन होता है, और एक्सेस करने का कोई तरीका भी नहीं है, कोई तरीका नहीं है, किसी भी तरह से एक्सेस नहीं कर सकते हैं, नहीं तो बड़ी दिक्कत हो जाती। किसी भी दूसरी वेबसाइट का जो भी local storage का डेटा है कोई दूसरी वेबसाइट उठा के ले जाती, ठीक है। तो आ, ऐसा हम ना तो एक्सेस कर सकते हैं और ना ही आ, सेट कर सकते हैं। मतलब सेट करोगे तो बस तुम अपने ही वेबसाइट पे सेट कर पाओगे, अपने ही वेबसाइट का डेटा सेट कर पाओगे, अपनी वेबसाइट का डेटा एक्सेस कर पाओगे। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपको local storage जैसे समझ में आ गया होगा, कैसे हम यूज़ करते हैं इसको भी समझ में आ गया होगा, और इसी का यूज़ करके हम अपने एप्लीकेशन को स्टेटफुल बनाएंगे। एक बार एक बार ऐसा बना देंगे कि एक बार यूज़र अगर सेट कर देता है गोल्स को तो सारा वहाँ पे सेट हो जाए, स्टोर हो जाए हमारे डेटा के अंदर। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसका यूज़ करने वाले हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप नेक्स्ट वीडियो के लिए काफ़ी एक्साइटेड होंगे। तो अगर आपका कोई भी डाउट या कोई भी क्वेश्चन है इस वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। अगर आपको आ, कोई भी इशू आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम है जो कि आप नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन में Telegram group का लिंक मिल जाएगा आपको, आप जाके वो Telegram group ज्वाइन कर लो। और आ, अगर आपको कोई भी क्वेश्चन मुझसे पर्सनली पूछना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में ही गूगल मीट का लिंक मिल जाएगा। हम लोग हर संडे रात को आठ बजे कनेक्ट करते हैं, तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।